गुड मॉर्निंग बच्चों, ये देख रहे हैं कितनी प्यारी पिक्चर है ना ये सारी। ये बच्चा पढ़ रहा है, इधर पहाड़ है, इधर फ्लावर, ये फूल है, ये मम्मी है, ये शेर है, ये देखिए अपना काम करने वाले हैं। ये सारी पिक्चर बनी हुई है, ठीक है। ये पेड़ है, इसमें फल बने हुए हैं। अब आप इसकी जो है ये कविता है आपकी, जैसे आप छोटे हैं तो राइम्स पढ़ते हैं, ऐसे हिंदी में ये कविता है, ठीक है। और इसका नाम है सीखो। तो इसमें क्या बोल रहे हैं? फूलों से मुस्काना सीखो, फूलों से मुस्काना सीखो, पेड़ों से झुक जाना, पेड़ों से झुक जाना, पर्वत से मजबूती सीखो, पर्वत से मजबूती सीखो, नदियों से बढ़ते जाना, नदियों से बढ़ते जाना, हरे भरे वृक्षों से सीखो, हरे भरे वृक्षों से सीखो, काम सभी के आना, कोयल से सीखो अपनी वाणी को मधुर बनाना, हरे भरे वृक्षों से सीखो, काम सभी के आना, हरे भरे वृक्षों से सीखो, काम सभी के आना, कोयल से सीखो अपनी वाणी को मधुर बनाना, वाणी को मधुर बनाना, शेर से सीखो साहसी बनना, शेर से सीखो साहसी बनना, वक्त से ध्यान लगाना, वक्त से ध्यान लगाना, शेर से सीखो साहसी बनना, शेर से सीखो साहसी बनना, वक्त से ध्यान लगाना, छोटी सी चींटी से सीखो मेहनत करके खाना, छोटी सी चींटी से सीखो मेहनत करके खाना। बच्चों, इस कविता में आपको आपकी प्रकृति, आपके आसपास की चीज़ों से बताया गया है कि आप किस चीज़ से क्या सीख सकते हैं, ठीक है ना। इसमें जैसे जब बहुत सारे पेड़ में जो पेड़ होता है उसमें जब फल लग जाते हैं तो उसकी डालियाँ झुक जाती हैं, ठीक है। इसमें यही बताया गया है कि पेड़ जब झुक जाता है तो उसमें मतलब उसमें गुण आ जाते हैं। ऐसे ही आप जब बहुत सारे गुण आप में आ जाएं तो आप नम्र हो जाओ, खूब सरल हो जाओ, ठीक है ना। और ऐसे देखिए ये चट्टान, ये पर्वत कितना एकदम दृढ़ अपनी जगह खड़े रहते हैं, है ना। और ये देखिए शेर कितना बहादुर होता है ये, है ना। और चींटियां देखा आपने, चींटी अपना खाना ढूंढने के लिए कैसे एक पंक्ति में जाती हैं और अपना जो है भोजन एकत्रित करती हैं, है ना? ऐसे ही और फूल भी देखिए, फूल कितने सुंदर, फूल जब देखते हैं तो कितना अच्छा लगता है ना। आप भी एक फूल की तरह हैं, बच्चे भी एक फूल की तरह होते हैं और फूल हमेशा, फूल को देख के आपको अच्छा लगता है, मुस्कुराते हैं, ऐसे ही आप हमेशा मुस्कुराते रहिए। और इस कविता का जैसे मैंने अर्थ समझाया है और लर्न कराया, वैसे ही लर्न करिए, ठीक है ना? ओके।